हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का अपने HDS tutorial पर स्वागत है। तो आज हम लोग जैक बोर्ड क्लास नाइन का मैथ सॉल्व करेंगे, प्रश्नावली दस दशमलव एक। वीडियो काफी इंपॉर्टेंट है तो वीडियो को पूरा देखिएगा और कहीं पर दिक्कत होगा तो आप मुझे कमेंट कर दीजिएगा, मैं डाउट सेशन में क्लियर कर दूंगा। तो पहले हम लोग बेसिक देख लेते हैं कि यहाँ पर आपको क्या-क्या बेसिक नॉलेज पता होना चाहिए। सबसे पहले देखिए यहाँ पर एक वृत्त है। वृत्त तो सबको पता है, इस तरीके से वृत्त रहता है। वृत्त का सबसे बीच में यानी कि केंद्र में, इसको केंद्र कहा जाता है, ओके। और फिर यहाँ पर इसको परिधि कहते हैं हम लोग, जो साइड में लाइन खींचते हैं इसको परिधि कहा जाता है। देखिए यहाँ पर मैंने मेंशन किया हुआ है परिधि, ओके। और परिधि से केंद्र तक, परिधि से केंद्र तक का दूरी को हम लोग त्रिज्या कहते हैं। परिधि से दूसरा परिधि मानकर चलिए यहाँ से यहाँ तक, देखिए इसको हम लोग जीवा कहते हैं, ओके, इसको जीवा कहते हैं। और अगर जीवा जो है वो केंद्र से पार होता है इस तरीके से, तब इसको हम लोग व्यास कहते हैं। और देखिए व्यास जो है वो त्रिज्या का दोगुना होता है, क्योंकि दो त्रिज्या मिलकर एक व्यास बनता है। और यहाँ पर देखिए वृत्त खंड क्या है, एक जीवा है ये मानकर चलिए, ओके, जीवा है तो जीवा और इसको चाप कहते हैं, इसको चाप कहा जाता है, जैसे कि यहाँ पर मैंने दिखाया। देखिए इस तरीके से परिधि का एक छोटा टुकड़ा को हम लोग चाप कह सकते हैं। तो चाप और जीवा के बीच का जो भाग रहता है उसको वृत्तखंड कहा जाता है। और इस तरीके से देखिए अगर एक वृत्त है उसमें एक रेखा पार हो रहा है टच करके वृत्त से, वृत्त का परिधि से टच हो रहा है, तब इसको हम लोग स्पर्श रेखा कहते हैं। अब यहाँ पर देखिए त्रिज्या खंड, ओके, त्रिज्य खंड। त्रिज्य खंड में क्या होता है कि देखिए केंद्र यहाँ पर है, केंद्र और ये वाला त्रिज्या है, दो त्रिज्या और यहाँ पर एक चाप के बीच का जो क्षेत्र होता है इसको हम लोग कहते हैं त्रिज्य खंड। और अगर देखिए एक व्यास है यहाँ पर, व्यास और इधर एक चाप है, तो इसका बीच का जो भाग है उसको हम लोग अर्धवृत्त कहेंगे, ओके। यहाँ पर एक वृत्त दो बराबर भाग में बट चुका है, यहाँ तक क्लियर हो जाना चाहिए। फिर देखिए नेक्स्ट, अब यहाँ पर एक वृत्त यहाँ पर मैंने बनाया है, आप देख सकते हैं ये एक वृत्त है। वृत्त के अंदर का भाग को हम लोग अभ्यंतर कहते हैं और वृत्त के बाहर वाला भाग को हम लोग बहिर्भाग कहते हैं, ओके। ये वृत्त है और यहाँ पर जो परिधि मैंने कहा था, यहाँ पर परिधि कहा था, उसी को हम लोग वृत्त यहाँ पर कह सकते हैं। तो इस तरीके से एक समतल में देखिए वृत्त जब बनाएंगे तो ये तीन भाग में बट जाएगा। पहला तो अभ्यंतर यानी कि वृत्त के अंदर वाला भाग, दूसरा वृत्त खुद यहाँ पर दो भाग हो गया, अब तीसरा वृत्त के बाहर वाला भाग को हम लोग बहिर्भाग कहते हैं। तो ये बेसिक है, इसको आपको जानना पड़ेगा ताकि आप दस दशमलव एक आसानी से बना सके। तो चलिए हम लोग अब प्रश्न देखते हैं। पहला देखिए खाली स्थान भरिए, पहला नंबर में खाली स्थान भरना है। देखिए पहला देखिए वृत्त का केंद्र वृत्त के खाली स्थान में स्थित है।
देखिए बहिर या अभ्यंतर, तो यहाँ पर देखिए वृत्त का केंद्र यहाँ पर होता है, तो ये अभ्यंतर में स्थित है, तो यहाँ पर अभ्यंतर सही आंसर हो जाएगा। तो यहाँ पर लिखना पड़ेगा अभ्यंतर, अभ्यंतर, इसे नोट कर लीजिए। फिर देखिए नेक्स्ट सेकंड क्वेश्चन, एक बिंदु जिसकी वृत्त के केंद्र से दूरी त्रिज्या से अधिक हो वृत्त के खाली स्थान में स्थित होता है। तो देखिए मानकर चलिए यहाँ पर एक वृत्त मैंने बनाया इस तरीके से, और यहाँ पर इसका केंद्र है। यहाँ पर बोला गया है कि देखिए जिसका केंद्र से दूरी त्रिज्या से अधिक हो, यानी कि यहाँ से ये तो त्रिज्या हो गया, त्रिज्या से अधिक अगर इसका दूरी ले लें तो कहाँ बनेगा, वृत्त के अंदर बनेगा या वृत्त के बाहर बनेगा? वृत्त के बाहर बनेगा। लाइन वृत्त के बाहर जा रहा है, इसीलिए जो ये बिंदु है वो वृत्त के बाहर है, यानी कि बहिर्भाग में है। तो यहाँ पर हम लोग बहिर्भाग को लिखेंगे, बहिर्भाग, इसे आप नोट कर लीजिए। फिर देखिए नेक्स्ट थ्री नंबर, वृत्त की सबसे बड़ी जीवा वृत्त का खाली स्थान होता है। तो देखिए यहाँ पर मैंने जीवा आप लोगों को बताया, ये जीवा है। तो सबसे बड़ी जीवा किसको कहते हैं? व्यास को सबसे बड़ी जीवा कहते हैं। ओके, सबसे बड़ी जीवा व्यास होता है। तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा व्यास, इसे आप नोट कर लीजिए। फिर देखिए नेक्स्ट, नेक्स्ट फोर नंबर, एक चाप खाली स्थान होता है जब इसके सिरे एक व्यास के सिरे हो। तो यहाँ पर देखिए इस तरीके से एक वृत्त है, ओके, यहाँ पर एक वृत्त है और यहाँ पर देखिए बोला गया है कि एक चाप, यानी कि इसको हम लोग चाप कह सकते हैं, इस भाग को चाप कह सकते हैं। एक चाप इसके सिरे एक व्यास के सिरे हो, यानी कि यहाँ पर हम लोग एक व्यास बना देंगे। व्यास बना दिए तो इस भाग को क्या कहेंगे हम लोग, अर्धवृत्त कहेंगे। तो यहाँ पर लिखना पड़ेगा अर्धवृत्त, अर्धवृत्त, इसे आप नोट कर लीजिए। फिर देखिए नेक्स्ट फिफ्थ नंबर, वृत्तखंड एक चाप तथा खाली स्थान के बीच का भाग होता है। तो देखिए वृत्तखंड पूछा गया है, वृत्तखंड, यहाँ पर देखिए वृत्तखंड ये है, तो किसके बीच का भाग होता है, जीवा और चाप के बीच का भाग। तो यहाँ पर देखिए बोला गया है वृत्तखंड चाप तथा यहाँ पर हम लोग जीवा लिखेंगे, तो यहाँ पर हो जाएगा जीवा, इसे नोट कर लीजिए। फिर देखिए next six number, six number का क्वेश्चन है, एक वृत्त जिस तल पर स्थित है उसे खाली स्थान भागों में विभाजित करता है। तो देखिए यहाँ पर एक तल है, मानकर चलिए ये वाला एक तल है यहाँ पर, तो तल को कितने भाग में बांट रहा है, पहला यहाँ पर अभ्यंतर, दूसरा यहाँ पर वृत्त हो गया, और तीसरा यहाँ पर देखिए बहिर्भाग, तीन भाग में बांट रहा है। तो यहाँ पर लिखेंगे हम लोग तीन, तीन भाग में बांट रहा है। इसे आप नोट कर लीजिए। इस तरीके से पहला नंबर कंप्लीट हो गया है। अब बढ़ते हैं हम लोग सेकंड क्वेश्चन की ओर। सेकंड क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित सत्य या असत्य अपने उत्तर के कारण दीजिए। सत्य असत्य बताना है और कारण भी साथ में लिखना है। तो यहाँ पर देखिए पहला क्वेश्चन है, केंद्र को वृत्त पर किसी बिंदु से मिलाने वाला रेखाखंड वृत्त की त्रिज्या होती है। तो यह तो बिल्कुल सत्य है। तो इसका उत्तर में आपको लिखना पड़ेगा सत्य। और चलिए हम लोग नीचे कारण लिखते हैं। तो देखिए इसका कारण आपको लिखना पड़ेगा क्योंकि केंद्र को वृत्त पर किसी बिंदु से मिलाने वाला रेखाखंड को वृत्त की त्रिज्या कहते हैं। ओके, जैसे कि यहाँ पर मान कर चलिए एक वृत्त है इस तरीके से और वृत्त का केंद्र यहाँ पर है और यहाँ पर वृत्त है। ओके, बीच में मिलाने वाला रेखा को क्या कहेंगे, त्रिज्या कहेंगे। तो इसी को यहाँ पर लिख देना है, इसे आप नोट कर लीजिए। अब बढ़ते हैं अगला क्वेश्चन की ओर, सेकेंड नंबर। सेकेंड नंबर देखिए, सेकेंड नंबर का क्वेश्चन है, एक वृत्त में समान लंबाई की परिमित जीवाएँ होती है। तो देखिए यहाँ पर एक वृत्त मैंने बनाया इस तरीके से और जीवा यहाँ पर जीवा है, मानकर चलिए यहाँ पर ये दो सेंटीमीटर का जीवा है। ओके, सबसे पहले समझिए कि परिमित मतलब क्या होता है। परिमित मतलब होता है निश्चित। समान लंबाई का निश्चित जीवा ही खींच सकते हैं, ऐसा नहीं है। यहाँ पर दो सेंटीमीटर खींच दिए, उसके बाद इधर देखिए दो सेंटीमीटर, फिर यहाँ पर दो सेंटीमीटर, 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 यहाँ पर दो सेंटीमीटर। देखिए बहुत सारा समान लंबाई का जीवा हम लोग खींच सकते हैं। तो यहाँ पर परिमित लिखा हुआ है, इसलिए ये असत्य हो जाएगा। और नीचे कारण में लिखना है क्योंकि एक वृत्त में समान लंबाई की अपरिमित जीवाएँ होती है, या फिर यहाँ पर आप लिख सकते हैं अनिश्चित। अपरिमित के जगह में आप अनिश्चित भी लिख सकते हैं, लेकिन यहाँ पर परिमित दिया हुआ है इसलिए मैंने यहाँ पर अपरिमित लिख दिया है। इसे नोट कर लीजिए। फिर देखिए next third number. Third number देखिए, यदि एक वृत्त को तीन बराबर चापों में बांट दिया जाए तो प्रत्येक भाग दीर्घ चाप होगा। यहाँ पर देखिए एक वृत्त से हम लोग क्या समान लंबाई का निश्चित जीवा ही खींच सकते हैं, ऐसा नहीं है। यहाँ पर दो सेंटीमीटर खींच दिए, उसके बाद इधर देखिए दो सेंटीमीटर, फिर यहाँ पर दो सेंटीमीटर, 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 यहाँ पर दो सेंटीमीटर। देखिए बहुत सारा समान लंबाई का जीवा हम लोग खींच सकते हैं। तो यहाँ पर परिमित लिखा हुआ है इसलिए ये असत्य हो जाएगा। और नीचे कारण में लिखना है क्योंकि एक वृत्त में समान लंबाई की अपरिमित जीवाएँ होती है, या फिर यहाँ पर आप लिख सकते हैं अनिश्चित। अपरिमित के जगह में आप अनिश्चित भी लिख सकते हैं, लेकिन यहाँ पर परिमित दिया हुआ है इसलिए मैंने यहाँ पर अपरिमित लिख दिया है। इसे नोट कर लीजिए। फिर देखिए next third number. Third number देखिए, यदि एक वृत्त को तीन बराबर चापों में बांट दिया जाए तो प्रत्येक भाग दीर्घ चाप होगा। यहाँ पर देखिए एक मान के चलिए यहाँ पर एक वृत्त है, ओके, और यहाँ पर हम लोग इसको तीन बराबर चाप में बांट देते हैं। ओके, तीन चाप में बांट देते हैं। पहला चाप ये वाला है, दूसरा चाप यहाँ पर है हमारा, और तीसरा चाप यहाँ पर है। ओके, इस तरीके से एक वृत्त है जिसको हम लोग तीन चाप में बांट दिए हैं। तो क्या तीनों दीर्घ चाप होगा? ऐसा नहीं है, तीनों बराबर बनेगा। देखिए बराबर भाग में बांटते हैं, देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है बराबर भाग में, तो तीन बराबर भाग में ना होगा तो दीर्घ चाप तो यहाँ पर बनेगा ही नहीं। अगर इस तरीके से रहता है, सिर्फ दो भाग में बांटते हैं हम लोग इस तरीके से, तब ये वाला होगा लघु चाप और इधर बड़ा वाला होगा दीर्घ चाप। ओके, तो यहाँ पर असत्य हो जाएगा ये, क्योंकि प्रत्येक भाग समान चाप होगा। यहाँ पर दीर्घ लघु का बात ही नहीं हो रहा है, क्योंकि बराबर भाग में बांटते हैं तीन, पहला दूसरा और यहाँ पर तीसरा, तीन भाग में बांटते हैं और तीनों बराबर है। इसे नोट कर लीजिए। अब बढ़ते हैं हम लोग सेकेंड नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। देखिए फोर नंबर, फोर नंबर का क्वेश्चन देखिए, वृत्त की एक जीवा जिसकी लंबाई त्रिज्या से दो गुनी हो, वृत्त का व्यास है। तो ये बिल्कुल सत्य है, हम लोग पहले भी देख चुके हैं, क्योंकि व्यास त्रिज्या की दोगुनी होती है। कारण में आपको लिखना है क्योंकि व्यास त्रिज्या की दोगुनी होती है। यहाँ पर देखिए ये हमारा एक वृत्त है, यहाँ पर केंद्र है, सेंटर है, ये एक त्रिज्या हो गया, दूसरा त्रिज्या ये हो गया, दोनों को मिला देंगे तो एक व्यास बनेगा। तो इस तरीके से यहाँ पर कारण में लिखिएगा क्योंकि व्यास त्रिज्या की दोगुनी होती है। फिर देखिए नेक्स्ट, अब फिफ्थ नंबर, फिफ्थ नंबर का क्वेश्चन देखिए, त्रिज्या खंड जीवा एवं संगत चाप के बीच का क्षेत्र होता है, तो यह असत्य है। यहाँ पर देखिए त्रिज्या खंड का बात हो रहा है, और अगर त्रिज्या खंड देखें, यहाँ पर है त्रिज्या खंड, क्या होता है, दो त्रिज्या और उसके संगत चाप के बीच का भाग को हम लोग त्रिज्या खंड कहते हैं। यहाँ पर क्या लिखा हुआ है देखिए, त्रिज्या खंड जीवा एवं संगत चाप, जीवा नहीं होगा, यहाँ पर क्या होना चाहिए था, दो त्रिज्या होना चाहिए था, इसलिए ये असत्य हो जाएगा। तो कारण में आप लिखिएगा क्योंकि त्रिज्या खंड दो त्रिज्या एवं उनके संगत चाप के बीच का क्षेत्र होता है, इसलिए असत्य है। इसे नोट कर लीजिए। फिर देखिए next last question six number, वृत्त एक समतल आकृति है, तो ये सत्य है। क्यों सत्य है? क्योंकि वृत्त को समतल सतह पर बनाया जा सकता है आसानी से। ये देखिए समतल सतह है, यहाँ पर हम लोग इस तरीके से वृत्त बना दिए, बन गया। तो वृत्त एक समतल आकृति है, और यहाँ पर कारण लिखा हुआ है क्योंकि वृत्त को समतल सतह पर बनाया जा सकता है। तो इसे आप नोट कर लीजिए। इस तरीके से आज हम लोग क्लास नाइन का दस दशमलव एक यहाँ पर सोल्व किए। आई होप आपको वीडियो समझ में आया होगा। अगर कहीं पर दिक्कत हुआ है तो मुझे कमेंट कर दीजिए, मैं डाउट सेशन में क्लियर कर दूंगा। और वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करके अपने सभी दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें ताकि उन्हें भी इस वीडियो का लाभ हो सके। और डिस्क्रिप्शन में मेरे चैनल का second version HDS tutorial 2.0 दिया हुआ है, जाकर जरूर सपोर्ट कीजिएगा। उसमें मैं साइंस और मैथ का एनिमेटेड वीडियो डालता हूं, जिससे आप लोगों का जो कॉन्सेप्ट है काफ़ी अच्छी तरीके से क्लियर हो जाएगा।
इसी प्रकार के मेरे सभी वीडियो देखने के लिए इस सब्सक्राइब बटन को प्रेस करके सब्सक्राइब करें और साथ ही यहाँ पर बेल आइकन को ऑल में क्लिक करें। इसके बाद HDS tutorial को टच करें, आपके सामने कुछ इस तरीके का पेज ओपन हो जाएगा। अब आपको प्लेलिस्ट पर टच करना है, आपके सामने कुछ इस तरीके का मेरा सारा प्लेलिस्ट ओपन हो जाएगा, class six seven eight nine subject wise और चैप्टर वाइज। तो यहाँ से आप सारा वीडियो मेरा देख सकते हैं। धन्यवाद।